स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। सबसे पहले crypto currency जिंदाबाद, क्रिप्टो इन्वेस्टर जिंदाबाद और भैया क्रिप्टो मार्केट जिंदाबाद। कमेंट बॉक्स में फटाफट लिख दो। अच्छा, बात करने वाले हैं यहाँ पर पहले कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है, मैं आपको बता देता हूँ। इंडिया से बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, यानी कि अपने मुल्क से बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, प्लस कुछ आने वाला है जो मैं चाहता हूँ कि आप समझो थोड़ा सा, ठीक है। और साथ ही साथ बात करेंगे एक टोकन के बारे में। कौन सा टोकन है? blocktopia. ब्लॉक टोकन के बारे में काफ़ी लोग मेरे से पूछ रहे हैं, तो भैया मैं अपना जो आइडिया है, अपना जो टेक्निकल है, वो मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ। अच्छा, मैं किस तरह से देखता हूँ blocktopia को, ये मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टॉपिक ये है मेरे भाई, आज फेड के रेट आने वाले हैं, आप सभी को पता है रात साढ़े ग्यारह बजे आ जाएंगे इंडियन टाइम के हिसाब से। तो भैया अपना टाइम कैलकुलेट करके रख लेना, साढ़े ग्यारह या बारह बजे के करीब आ रहे हैं, तो मैं आपको बता दूंगा। बाकी आपको पता ही है, अगर आपको इन डेप्थ वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिंक दे रहा हूँ मैं, उस वीडियो को जाके देख लेना, सब कुछ आपको पता लग जाएगा कि मार्केट में क्या हो सकता है। तो पहली बात ये बात खत्म हो गई। दूसरी बात इंडिया की बात मेरे भाई, तो आज इंडिया में ना बहुत यूनिक हुआ है कुछ क्रिप्टो के अंदर। क्या हुआ है जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो बेसिकली आप सभी को पता है मेरे भाई, जो इंडियन गवर्नमेंट है, इंडियन गवर्नमेंट का जो रुख है crypto currency के ऊपर वो अच्छा नहीं है। ये हम सभी को बात है मेरे भाई, ये किसी से बात छुपी नहीं है और शायद छुप भी नहीं सकती। जो कि हम जो क्रिप्टो इन्वेस्टर्स हैं ना इंडिया में, भाई इस बात से थोड़े से ना नाराज़ हैं, खफा हैं थोड़े से कि ऐसा नहीं होना चाहिए, क्रिप्टो को अडॉप्ट अडॉप्ट करना चाहिए, और अडॉप्ट भी कर रहे हो तो इतने ज़्यादा टैक्स के साथ अडॉप्ट ना करो, ठीक है। अब क्या है, जो इंडियन गवर्नमेंट है वो खुद की crypto currency लेके आ रही है, ई रुपया, आप सभी को पता है। उसका जो प्लॉट वन है वो एक नवंबर को आ चुका है होलसेल लेवल पर। अब होलसेल लेवल क्या है, बेसिकली जो बड़े बड़े ट्रांजैक्शन है उन ट्रांजैक्शन में ई रुपया का यूज़ करके देखा जा रहा है अभी, ठीक है। फिर कह रहे हैं कि अब नवंबर के एंड में रिटेल जो लेवल है इसके ऊपर भी ई रुपया को लेके आ जाएंगे। ई रुपया क्या है बेसिकली, ई रुपया उस कॉइन का नाम है जो कि इंडियन गवर्नमेंट का खुद की डिजिटल करेंसी है, ठीक है भैया, समझ गए आप, बिल्कुल क्लियर है, चलो ठीक है। तो एक तो हो गया होलसेल लेवल जो कि कल हो चुका है, अब आने वाला है रिटेल लेवल जो रिटेल लेवल पे आने वाला है, और प्लॉट नंबर वन लेके आए हैं अभी। अब देखते हैं क्या इसका यूज़ केस होता है, क्या होता है। बाकी मैं आपको बताऊं मेरे भाई, अच्छी बात है ई रुपया लेके आए हैं, है ना, और बहुत सारी कंट्रीज़ है जो कि इसके ऊपर काम भी कर रही हैं, इंडिया ने भी काम करा और लेके भी आगे, अच्छी बात यह है। लेकिन ई रुपया लेके आने का मतलब ये नहीं है कि आपकी जो पुरानी crypto करेंसीज हैं, लाइक हमारी जो एक ट्रेडिशनल मार्केट है, उसको आप दबाने की कोशिश करोगे, जो कि क्लियर है कि इंडियन गवर्नमेंट उसको दबाने की कोशिश करती है। तीस परसेंट टैक्स लगा दिया, टीडीएस लगा दिया। मेरे भाई ये कोई गैम्बलिंग थोड़ी ना है कि आप इसके ऊपर इतना टैक्स लगा रहे हो। मैं आपको बता दूं, इंडिया के अंदर तीस परसेंट टैक्स गैम्बलिंग के ऊपर है, क्रिप्टो के अंदर भी सेम ही टैक्स लगाया गया है। तो इनडायरेक्टली जो गवर्नमेंट है वो ये कहना चाह रही है कि आप गैम्बलिंग कर रहे हो, जो कि ऐसा नहीं है मेरे भाई।
गैम्बलिंग मेरे हिसाब से कुछ भी काम है अगर आप बगैर नॉलेज के करोगे तो वो गैम्बलिंग है, ठीक है। और crypto currency गैम्बलिंग नहीं है, ये मैंने आपको हमेशा बता के रखा हुआ है और आपको समझाने की ज़रूरत ही नहीं है मेरे भाई, क्योंकि आप लोग फैमिली का पार्ट हो, आपको, आप क्रिप्टो के ऊपर ट्रस्ट करते हो तभी मेरे साथ हो यहाँ पे, ठीक है, अदरवाइज शायद आप ना होते, ठीक है। तो ये हो गई आपकी। अब आज क्या हो रहा है मेरे भाई, आज central board of indirect taxes and customs, ठीक है, इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन है ये जो कि टैक्सेस और कस्टम्स को मैनेज करती है इंडिया के अंदर। तो इस ऑर्गेनाइजेशन ने आज इंडियन जो क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं, ठीक है, उनसे डेटा लिया है, डेटा मांगा है, अभी लिया नहीं है। और क्या पूछा है उनसे, इनसे पूछा है कि पहली बात तो आप ये बताओ Indian crypto exchanges वालों कि भैया आपके एक्सचेंज के ऊपर कितने टोकन है, प्लस आप ये भी बताओ कि कितने वैल्यू के टोकन है, कितने वैल्यू चेंज हुई है, कितना इन्होंने हाई मारा है, कितना लो मारा है। तो ये डेटा जो है बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है जो कि पूछा है इस ऑर्गेनाइजेशन ने Indian crypto exchanges से। क्यों पूछा है मेरे भाई, रीज़न एक ही है, क्योंकि जो इंडियन ये जो टैक्स वाले हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो टैक्स वाली ऑर्गेनाइजेशन है, ये अच्छे से देखना चाहती है कि किस तरह से हम क्रिप्टो टैक्स लगाएं। तो एक पॉजिटिव भी है मेरे भाई, क्योंकि 30% टैक्स डायरेक्ट लगा दिया जो कि गलत है। शायद अब इसमें कुछ चेंज आ सकता है, अभी कुछ भी ऐसी खबर नहीं है, मैं सिर्फ स्पेकुलेट कर रहा हूँ मेरे भाई कि हो सकता है कि जो टैक्स है उसको कम करके लगाया जाए, क्योंकि अब ना इसको थोड़ा जांचा जा रहा है, देखा जा रहा है इसको कि भैया किस तरह से हम टैक्स लगाएं, मतलब इतना कमाया भी है क्या क्रिप्टो वालों ने कि हम उस पर टैक्स 30% टैक्स ले लें, ये भी एक हो सकता है क्वेश्चन, ठीक है। तो भैया ये हो गया आज, और अगर क्लियरिटी आ जाती है, कुछ और अपडेट आती है इसके ऊपर तो मैं आपको बता दूंगा। ये हो गया आपका सारा इंडिया का। Thank you so much, ये क्लियर कर दिया आपके भाई ने। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा तो भैया लाइक कर देना, चैनल के साथ नहीं जुड़े तो जुड़ जाना। अच्छा, अब अपडेट क्या है तीसरी, तीसरी अपडेट है मेरे भाई blocktopia के बारे में। आप लोग पूछते को पूछते हो कि भैया blocktopia के बारे में हमें बताओ, blocktopia कैसा टोकन है, तो मैंने ऑलरेडी एक डेप्थ में वीडियो बना के रखी है, उस वीडियो को भी जाके देख लेना। बाकी blocktopia के आप बारे में मैं आपको बताऊं मेरे भाई, Metaverse के अंदर बहुत यूनिक काम कर रहा है blocktopia, ठीक है। मैंने बहुत सारे इन्फ्लुएंसर ऐसे देखे जिन्होंने टॉप पे इसको सजेस्ट करा था, शायद उनके कहने पर आपने बाय करा होगा। कोई दिक्कत की बात नहीं है, मार्केट को कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता पहली कितना अप चली जाएगी कितना डाउन चली जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं। लेकिन क्या प्रोजेक्ट में दम है मेरे भाई? मेरे हिसाब से बिल्कुल दम है blocktopia के अंदर। मैं बुलिश हूँ blocktopia के अंदर, और मैंने तो आपको कह के रखा है भाई इतने अमाउंट में आप बाय करके उसे रख लो कि अगर लॉस भी हो जाए तो आपको कोई दिक्कत ना आए, ठीक है, क्लियर है। अब blocktopia करता क्या है बेसिकली, Metaverse के अंदर इनका खुद की एक बिल्डिंग है 21 फ्लोर की, जो कि बिटकॉइन की 21 मिलियन सप्लाई दिखाता है। हर एक बिल्डिंग पे क्रिप्टो के बारे में नॉलेज दी जाती है, एनएफटी के बारे में नॉलेज दी जाती है। एनएफटी को बाय सेल कर सकते हो आप, वहाँ पर रेंट आउट कर सकते हो, लीज आउट कर सकते हो उन बिल्डिंग्स को, ब्लॉक्स को।
है ना। वहाँ पर बहुत सारे जो इन्फ्लुएंसर हैं वो अपना एडवर्टाइजमेंट चलवाते हैं। तो Metaverse की जो दुनिया अगर सच होगी ना, जो कि हो सकती है, तो blocktopia उसमें बहुत आगे रहने वाला है। तो मेरे हिसाब से पॉजिटिव है। बाय करना है तो बाय करके रख लो, छोटे मोटे अमाउंट से मैंने बाय करके रखा हुआ है अपने पोर्टफोलियो में, ऑलरेडी मैंने बाय कर लिया और एक्लूमेट कर लिया क्योंकि मुझे डिप मिल रहा है। और ये प्रोजेक्ट ऐसा है मेरे भाई, अगर चल गया ये तो ये हर्ष पे, ये जो फर्श है, फर्श पे हर्ष पे ले जाएगा आपके पोर्टफोलियो को 110%। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूं। प्लस मैं आपको ये भी बता दूं मेरे भाई, blocktopia के बारे में अगर बाय भी कर रहे हो तो कम अमाउंट से करना। बाकी Metaverse का जो दौर आएगा उसमें blocktopia फॉर श्योर पंप करेगा, एनएफटी के दौर में भी पंप करने वाला है blocktopia. Thank you so much for joining. अच्छा लगा आपसे बात करके भैया। crypto currency जिंदाबाद लिख देना कमेंट बॉक्स में। चैनल के साथ अभी तक नहीं जुड़े तो जुड़ जाना। Bye, take care and be be safe.